अगर आप भी रोज़ रोज़ सब्जी रोटी खाकर बोर हो गए हैं या फिर सब्जी बनाने का मन नहीं है तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म आलू मेथी की पूड़ी की रेसिपी। ये गर्मा गर्म पूड़ियाँ खाने में तो बहुत स्वादिष्ट होती हैं, इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। और दूसरी खास बात यह है कि इनके साथ आपको किसी तरह की सब्जी की भी ज़रूरत नहीं है। आप कहीं सफ़र पे जा रहे हैं तो गर्मा गर्म ये पूड़ी बनाकर अचार के साथ रख लीजिए, आपको किसी तरह की सब्जी की भी कोई टेंशन नहीं है। तो चलिए जल्दी से इन पूड़ियों को बनाना शुरू करते हैं। आलू मेथी की पूरी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है बाउल में दो कटोरी गेहूँ का आटा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा और यहाँ पर ये आधी छोटी चम्मच अजवाइन। यहाँ पर लिया है मैंने ये एक चम्मच गरम मसाला। अब साथ में इसमें क्या डाल दूँगी मैं यहाँ पर ये दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी ये हरे धनिए की पत्तियाँ। यहाँ पर मैंने ये मेथी ली है, इसे अच्छे से धोकर साफ करके एकदम बारीक बारीक काट लिया है, तो इसे भी हम आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। और साथ में मैंने ली है यहाँ पर दो ये उबले हुए आलू और इन्हें अच्छे से मैश कर लिया है। अब अपनी पूरियों को क्रिस्पी बनाने के लिए मैं इसके ऊपर से डाल रही हूँ यहाँ पर थोड़ा सा ये तेल। आप तेल की जगह यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी चीज़ों को आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप थोड़ा चटपटा खाना पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल लीजिए। मैंने यहाँ पर लाल मिर्च नहीं डाली है क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च पहले ही डाल दी थी। इसके अलावा आप इसमें थोड़ा सा चाट मसाला या अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। जिस तरह से आपको खाना पसंद हो उस तरह से आप इसमें मसाले डालकर इसे चटपटा बना लीजिए। और थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालते हुए हम इसका आटा गूँथ कर यहाँ पर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने ये आटा गूँथ कर तैयार कर लिया है, तो अब हम इसे ढक देंगे और ढककर इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। आटे को 10 मिनट बाद हम चेक कर लेते हैं। आटा हमारा अच्छी तरह से ये देखिए सेट हो चुका है। इसे एक बार फिर से हम अच्छी तरह से मसल लेंगे और इसकी लोइयाँ तोड़कर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने पटा बेलना ले लिया है और एक लोई ले लिया है। जिस तरह से हम नॉर्मल पूड़ी बनाने के लिए लोई लेते हैं तो उससे थोड़ी सी बड़ी हमें यहाँ पर लोई लेनी है। इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसे बिल्कुल जिस तरह से नॉर्मल घर में पूड़ी बेलते हैं उसी तरह से बेल कर तैयार कर लेंगे। हाँ, और अगर आपको पूड़ी खाना पसंद नहीं है तो आप यहाँ पर पूड़ी की तरह सेम इसी डो से यहाँ पर पराठे बनाकर भी तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, एक पूड़ी और बेल लेते हैं। पहले से आप चार पांच पूड़ी बेल कर तैयार कर लीजिए तो बनाने में फ्राई करते समय आसानी हो जाती है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये चार पांच पूड़ी पहले से बेल ली हैं, तो अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा कढ़ाई में गर्म हो चुका है। पूड़ी फ्राई करने के लिए तेल हमें यहाँ पर तेज़ गर्म चाहिए। बस पूड़ी को कढ़ाई में डालेंगे और इस तरह से करछी से नीचे को दबाएंगे, जिससे ये पूड़ी फूल कर एकदम से ऊपर आ जाएंगी। देखिए, मेथी की पूड़ी बना रहे हैं तो इसमें मेथी आटे में पड़ी होने की वजह से सारी पूड़ी एकदम से फूल कर ऊपर नहीं आती हैं, लेकिन इस बात की गारंटी है कि आपकी सारी पूड़ी एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होती हैं और बहुत ही स्वादिष्ट। ये देखिए, इनके कलर से आपको पता चल रहा होगा कि कितनी स्वादिष्ट और क्रिस्पी ये पूड़ी बनकर तैयार हुई हैं।
ये देखिए, एक पूड़ी में आप ये देखिए, ये पूड़ी फूल चुकी है। तो ऐसे ही हम सारी पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमारी गर्मा गर्म आलू मेथी की पूड़ी बनकर तैयार है। तो आप इन्हें दही, रायता, चटनी, चाय या अचार के साथ सर्व कीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक का बटन दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।